नमस्कार आज का वीडियो उन महिलाओं के लिए है जो बिजनस करना चाहती हैं, कुछ कमाना चाहती हैं, अपनी लाइक में कुछ अचीव करना चाहती हैं, अपने लिए कुछ करना चाहती हैं, अभी तक अगर आपको लगता था कि यार इतना पैसा नहीं है, मैं कैसे इस पहल मैं इसे कह सकती हूँ वीडियो को अंत तक देखेगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा हमारा चैनल बैल आइकॉन का बटन जरूर दबाएगा और बताएगा कमें सेक्शन में कि आप आगे किस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो पहला कारोबारियों को मिलने वाला ये लोन खासकर झूटी पारलर टूशन सेंटर सिलाए आधी छोटे कारोबार के लिए दिया जाता है जब आपका लोन अप्रूज helemaal कर दिया जाता है जिसे आप क्रेजिट कार्ण की तरह इस्तेमाल करते हैं इस कार्ण के ज़र्ये पैसा निकाला भी जा सकता है, मुद्रा लोन में लोन को तीन भागों में बांटा गया है पहला शिशू स्कीम, इस स्कीम के तहट आपको पचास हजार तक का लोन मिल सकता है तो आपसे guarantee मांगी जाएगी जिसमें interest rate दस प्रतिशत तक हो सकता है 15 साल से 55 साल तक की महिलाएं स्कीम का लाब उठा सकती है आप इस loan के लिए online या offline आवेदन कर सकती है अधिक जानकारे के लिए website पर जाएं या इस नंबर पर संपर्क करें आप इसका link description box में भी वेख सकते है भारती महिला, bank श्रिंगार एवं अनपूर्ना स्कीम भारती महिला, bank महिला उध्योमियों को बहुत से loan प्रदान करता है जिससे महिलाओं को आर्थिक रूप से सक्षम बनाने में मदद मिल सके इस योजना में दो बहुत अच्छे options है पहला श्रिंगार योजना, दूसरा है अनपूर्ना योजना श्रिंगार योजना, इसके तहत loan beauty parlor, salon, पा शुरू करने वाली महिला ले सकती है ये bank ऐसी महिलाओं को loan उपलब्द कराता है जिने इन में से किसी एक का विवसाय शुरू करना है श्रिंगार loan से चुडे नियम आवेदर के उमर कम से कम 20 वर्ष और अधिकतम 60 वर्ष होनी चाहिए रीपेमेंटर यानि भुकतानावदी अधिकतम 7 वर्ष तक होती है ये loan CGTMSC योजना के अंतर गर्थाता है करना है जैसे food catering आदी इस योजना के तहत अधिकतर loan amount 5000 तक है जिसे की 36 महीने में यानि 3 साल में वापस करना होता है इस योजना में भी आवेदर की उम्र न्यूंतम 18 वर्ष और अधिकतम 60 वर्ष होनी चाहिए ये loan CGTMSC योजना के अंतर गर्थाता है इसलिए इसमें security guarantee की ज़रूरत नहीं है 3 शक्ती package scheme महिलाओं को सशक्त बनाने और महिला उदमिता को प्रोथ साहिद करने के लिए State Bank of India द्वारा शुरू के गई इस 3 शक्ती package scheme ये loan scheme उन महिलाओं के लिए है जिन में महिलाओं का स्वामित्व 50 प्रतीशत से अधिक है scheme का interest 11.2% ट्रेट से शुरू होता है आवेदक इस loan के लिए नस्देकी ब्रांच में जाकर और अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं त्री शक्ती loan scheme के तहट किसी एक महिला द्वारा या एक महिला से अधिक महिलाओं द्वारा प्रबंदित लगू उदम स्वामित्व वाली कंपनी प्राइवेट लेमेटेट कंपनी आधी जिन में महिलाओं का स्वामित्व 51% से अधिक है वो इन योजनाओं के पात्रुब माने जाएंगे ऐसी महिलाओं जो रिटेल के बिजमन्स के लिए loan लेना चाहती है रिटेल ट्रेडर्स 50,000 रुपए से लेकर 2,000 रुपए तक करें इस योजना के अंतरगर्थ ले सकते हैं बिपारिक उदम भी 50,000 रुपए से लेकर 2,000 रुपए तक का लोन ले सकती हैं पेशेवर महिलाओं 50,000 रुपए से लेकर 25,000 रुपए तक का लोन इ- схем के माध्यम से ले सकती हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से जुड़ी महिलाएं भी, इस स्कीम के जरिये 50,000 से 25,000,000 तक का लोन ले सकती हैं। त्री शक्ति स्कीम पाकेश के अंतरगरत 10,000,000 रुपए तक का लोन, कॉलिटरल फ्री रहने का प्रापधान है। अधिक जानकारी के लिए आप इस वेब साइट पर जा सकते हैं। 30,000 से शुरू होता है. एक करूर तक लुप्र controllers की सुविधा की सेइंत कालानी यूजन эта की सहथ महिला अधिया को एक करोर Од्य तक लोन की सुविधा है। साथ ही यूजना की त resposta तक का होता है। अगर महिला अपना नया उध्यम शुरू करना चाहती है या फिर उसे संशोधित करना चाहती है तो Central Bank of India के द्वारा उन्हें लोन की DHS योजना का लाब दिया जाता है। इस योजना के तहट ये लोन उन महिला उध्यों में द्वारा लिया जा सकता है जो गाउं, लगूं और मद्यम उध्यों उध्यों उस्वरोजगा, क्रशी, खुद्रा, व्रपार जैसे व्यवसाइक उध्यों में शामिल होती है। इस स्केम से जूड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप इस लिंक पर जा सकते हैं या डिस्क्रिप्शिन बॉक्स पर इस लिंक को देख सकते हैं। भारती महिला बैंक बिजनस लोन ये स्कीम उन महिलाओं के लिए हैं जो रिटेल और MSME में अपना बिजनस शुरू करना चाहती हैं। इसके तहब मैनुफैक्टरिंग इंडस्ट्री के लिए अधिक तम 20 करोड रुपए तक का लोन उपलब्त कराया जाता है। इस स्कीम के लिए सस्ती दरों पर विशेश रून की सुविदा दी जाती हैं जिस पर शिने दश्यमलव 2.5 प्रतिशत तक की छूट दी जाती है। इसमें इंट्रस्ट्रेट 10.5 प्रतिशत से 13.6 प्रतिशत सालाना तक जाता है। महिला उद्योम्यों को ब्याजदर में 25 प्रतिशत की रियाद दी जाती है। अधिक तम 7 साल तक एक लचीला पुनर भुपतान प्रदान करता है। अगर आपका लोन राशित से कम हैं तो इस्थिती में किसी भी चीज को गिर्वी रखने की ज़रूरत नहीं है। अनुसूची जाती, अनुसूची जन जाती, पिछड़ा वर्ग और महिला कारोबारी आर्थिक रूप से इतना सक्षम नहीं होता कि वो अपना कारोबात खुछ से बढ़ा सके। ऐसे लोगों को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा स्टेंडप इंडिया लोन योजना शिरू की गई है। इस शियोजना का मकस्द देश में कारोबार को भड़ावा देना है। इस स्कीम का लाब वो उन लोगों को भी दिया जाता है जुनके पास इनोवेटिव बिज के लिए उपलद है यानि की लाबार्थी का पहला वेंचर इस लोन की सुविधा सर्वेस, मैनुफेक्टरिं या ट्रेडिंग सेक्टर के लिए उपलद कराई गई है। लोन लेने वालों को किसी भी बैंकिंग या वितियर संस्थान से डिफॉर्टर नहीं होना चाहिए। इस केम के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप इस लिंक पर जाएं या फर दिस्क्रिप्शन बॉक्स पर इसे देख सकते हैं।